Good morning scholars. आज हम अपनी Mugdha का पाठ दो मंत्री की बुद्धिमानी पढ़ेंगे। तो आप सभी अपनी Mugdha का पेज नंबर 52 खोलिए। पाठ दो मंत्री की बुद्धिमानी। मौलानगर के महाराजा त्रिलोकचंद ने एक बार एक कैदी को मौत की सज़ा सुना दी। तो स्कॉलर्स, मौलानगर नाम के एक राज्य में वहाँ के महाराजा का नाम था त्रिलोकचंद। उन्होंने एक कैदी को, कैदी यानी क्या होता है, बंदी, वहाँ जो जिन्हें राजा, राजा के सिपाही पकड़ कर लाते हैं वह बंदी कहलाता है। तो एक कैदी को मौत की सज़ा सुना दी। कैदी बिगड़ गया, यानी कैदी को गुस्सा आ गया। उसने राजा, राजा को अपनी भाषा में भला बुरा कह दिया। जब कैदी को पता चला कि राजा ने उसे मौत की सज़ा सुनाई है तो वह राजा को भला बुरा कहने लगा। राजा उसकी बात नहीं, राजा उसकी भाषा नहीं जानता था, इसलिए वह उसकी बात नहीं समझ सका। राजा को उस कैदी की भाषा नहीं आती थी, इसीलिए वह कैदी की बात नहीं समझ सका। राजा ने मंत्री से पूछा, यह कैदी क्या बड़बड़ा रहा है? मंत्री बड़ा ही बुद्धिमान था। उसने राजा से कहा, महाराज, यह कह रहा है कि जो दूसरों के गुनाहों को क्षमा कर देता है, ईश्वर उस पर खुश होकर उसका भला करते हैं। जब राजा को समझ में नहीं आया कि वह कैदी क्या कह रहा है तो उन्होंने अपने मंत्री से पूछा कि यह कैदी क्या कह रहा है। राजा का मंत्री बड़ा ही बुद्धिमान था, बड़ा ही समझदार था। उसने राजा से कहा, महाराज, यह कैदी कह रहा है कि जो दूसरों के गुनाहों को यानी पाप को क्षमा कर देता है, यानी माफ कर देता है, भगवान उस पर बहुत खुश होते हैं और उसका भला करते हैं, उसका अच्छा करते हैं हमेशा। राजा को मंत्री की बात सुनकर कैदी पर दया आ गई। उसने कैदी को छोड़ने का आदेश दे दिया। राजा ने जब मंत्री की बात सुनी तो उन्हें कैदी पर दया आ गई और उन्होंने कैदी को माफ कर दिया और कैदी को छोड़ने के लिए कह दिया। इस पर दूसरा मंत्री बोला, नहीं नहीं महाराज, इन्होंने आपसे झूठ कहा है। वह कैदी तो आपको भला बुरा कह रहा था, उसे दंड अवश्य मिलना चाहिए। जब राजा ने कैदी को छोड़ने का आदेश दिया तब राजा का जो दूसरा मंत्री था वह कहने लगा, नहीं नहीं महाराज, पहले मंत्री ने आपसे झूठ कहा है। यह कैदी तो आपको भला बुरा कह रहा था, इसे तो अवश्य दंड मिलना चाहिए, इसे अवश्य सजा मिलनी चाहिए। अब स्कॉलर्स पेज नंबर 53 पे देखिए। राजा ने दूसरे मंत्री की बात सुनकर उत्तर दिया, तुम्हारी सच्ची बात से इसकी झूठी बात अधिक न्याय संगत है, क्योंकि इसने झूठ बोलकर किसी की जान बचाने की कोशिश की है। दूसरे मंत्री की बात सुनकर राजा ने कहा कि मंत्री, तुम्हारी सच्ची बात यानी तुम जो सच कह रहे हो वह सुनकर मुझे जो पहले मंत्री ने झूठ बात कही वह ज़्यादा पसंद आई, क्योंकि उसने झूठ बोलकर किसी को सजा से बचाने की कोशिश की है। इतना कहकर राजा ने कैदी को आज़ाद कर दिया। राजा ने कैदी को स्वतंत्र कर दिया, छोड़ दिया। इसीलिए ठीक ही कहा गया है कि यदि असत्य से किसी का भला होता है तो वह सत्य से ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इसीलिए सच ही कहा गया है कि यदि असत्य से यानी झूठ बोलने से किसी का अच्छा हो, भला हो, तो वह सच से भी ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। तो स्कॉलर्स, उम्मीद है यह कहानी आपको अच्छी तरह से समझ में आ गई होगी। अब देखिए पेज नंबर 54 पे सुनो और लिखो आपके कठिन शब्द हैं, इनको आपको अपनी हिंदी कॉपी में अपने सुंदर अक्षरों में लिखना है और नीचे शब्दार्थ दिए हुए हैं। अगले पेज में आपको इन्हें भी सुंदर अक्षरों में लिखना है। अब देखिए मौखिक प्रश्न उत्तर, आइए इन्हें समझने की कोशिश करते हैं। प्रश्न एक, कैदी ने राजा को भला बुरा क्यों कहा? क्योंकि कैदी को मौत की सजा सुनाई गई थी। या तो ऐसा लिख सकते हैं, कैदी को सजा सुनाने पर उसने राजा को भला बुरा कहा। अगला प्रश्न देखिए, राजा ने कैदी को छोड़ने का आदेश क्यों दिया? क्योंकि मंत्री की बात सुनकर राजा को कैदी पर दया आ गई थी। अगली, अगला प्रश्न देखिए, राजा को अपनी भाषा में किसने भला बुरा कहा? कैदी ने अपनी भाषा में राजा को भला बुरा कहा। अब देखिए लिखित प्रश्न उत्तर, त्रिलोकचंद कहाँ के महाराजा थे? त्रिलोकचंद मौला नगर के महाराजा थे। राजा ने कैदी को क्या सजा सुनाई? राजा ने कैदी को मौत की सजा सुनाई।
ईश्वर किस पर खुश होता है? जो दूसरों की मदद करता है, ईश्वर उन पर खुश होता है। दूसरे मंत्री ने राजा से क्या कहा? दूसरे मंत्री ने कहा कि पहले मंत्री ने आपसे झूठ कहा है। अब देखिए प्रश्न नंबर दो, सही उत्तर पर सही का निशान लगाओ। राजा का मंत्री बेवकूफ या बुद्धिमान होना चाहिए? वेरी गुड, बुद्धिमान होना चाहिए। राजा त्रिलोकचंद बहुत दयालु या निर्दयी थे? राजा त्रिलोकचंद बहुत दयालु थे। दया मनुष्य का एक बहुत बड़ा गुण या अवगुण है? दया मनुष्य का एक बहुत बड़ा गुण है। राजा त्रिलोकचंद बुद्धिमानों का निरादर या आदर करते थे? राजा त्रिलोकचंद बुद्धिमानों का आदर करते थे। अब देखिए पेज नंबर 56, प्रश्न नंबर तीन, दिए गए शब्दों से रिक्त स्थानों की पूर्ति करो। नीचे कुछ शब्द दिए हुए हैं, उनको हमें खाली स्थान में रखकर वाक्यों को पूरा करना है। शब्द कौन-कौन से हैं? पुण्य, आजाद, भाव, दया। पहला है, हमें दीन दुखियों पर दया करनी चाहिए। अगला है, हमारे अंदर दया का भाव होना चाहिए। तीसरा है, झूठ बोलने से किसी के प्राण बचे तो वह झूठ भी पुण्य ही है। अगला देखिए, राजा ने कैदी को आजाद कर दिया। अब देखिए भाषा कौशल, प्रश्न नंबर एक, दिए गए शब्दों के विलोम लिखो। विलोम यानी होता है उल्टे अर्थ वाले। भला, बुरा, एक, अनेक, झूठ, सच, खुश, नाखुश या दुखी।
तो उम्मीद है स्कॉलर्स यह पाठ आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। आपको करना क्या है, इसके, इस पाठ के कठिन शब्द, शब्दार्थ, मौखिक प्रश्नोत्तर और लिखित प्रश्नोत्तर को अपनी हिंदी कॉपी में अपने सुंदर अक्षरों में लिखना है। और इस पाठ से संबंधित जो अभ्यास कार्य दिया हुआ है आपकी Mugdha पुस्तक में, उसे आपको अपनी Mugdha पुस्तक में ही पूरा करना है। तो स्कॉलर्स, मिलते हैं हम अपने अगले वीडियो में। तब तक के लिए घर पर रहिए, स्वस्थ रहिए एवं सुरक्षित रहिए। Good day scholars.